आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ एसी घटनाव से रोबरू कराने चारे हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगी अगर आप भूत प्रेतों में किन करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है आज की यह वीडियो बहुत ही जाधा किरेपी होने वाली है तो चलिए इस वीडियो को सुरू करते हैं आप इस वीडियो को देखने में गुमसुम हो जाएं तो उससे पहले हमारी वीडियो को लाइक करके चेनल को सस्क्राइब कर दें आप सबके सपोर्ट की इस समय हमें बहुत ही जादा जरूरत है आज की हमारी इस पहली वीडियो में आपको एक रियल घोष्ट देखनों को मिलेगा दरासल लोगों का मानना है कि इस स्कूल में बहुत ही डराबनी और अजीब चीजें दिखाई देती हैं और तभी उस स्कूल को इस्प्लोर करने के लिए एक यूटूबर बहां जाता है बहाँ अपने केमरे में कुछ एसा रुकोड कर लेता है जो बहुत ही जादा क्रेपी था तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं जैसा कि आप यहाँ पर देख पारे होंगे कि एक बच्चा केमरे में दिखाई दे रहा है और जैसे ही केमरा में इस बच्चे के पास पोचता है तो बच्चा भाँ पर छुप जाता है और ये केमरा में बहाँ पर दोड़ कर जाता है और देखता है तो बहाँ पर कुछ भी नहीं दिखाई देता है आखिर ये बच्चा कहा गया आखिर कार ये बच्चा कैसे गायब हो सकता है आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर बताएं ये एक अन्नो न्यूजर्स केमरे में रेंडमली वीडियो सुट करते जा रहे थे पुल ये केमरे में कुछ एसा रिकोड हो गया जो बहुत ही जाथा ड्राबना था एक बच्चा बालिकनी में खड़ा होकर बाहर की बस एसे ही वीडियो सुट करने लगता है पहली बार इस वीडियो फुटुच को देखने पर बिल्कुल नारमर दिखाई देता है एक आदमी यहाँ पर चलता हुआ जा रहा था उसके पीछे अचानक एक साया प्रिकट हो जाता है और देखते ही देखते ये साया कुछ दूरी पर जाकर गायब हो जाता है लोगों का मानना है कि ये साया इस आदमी के अंदर से निकला है और कुछ लोगों का मानना है कि ये महजबस्यक इडिटिंग है आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं ये अगली वीडियो ये गाउं के पुराने स्कूल के बाहर की है और ये बंदा यहाँ पर वीडियो सुड करने के लिए आता है और ये तभी लोकेशन को ढूंड रहाता था उसके कैमरे में कुछे सरकोट हो जाता है जो बहुत ही डराबना था कर दो बहुत है झाल झाल